नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत ही मस्त होंगे। आज के हम इसमें बात करने वाले हैं झारखंड हाई कोर्ट के द्वारा जो है झारखंड के सिविल कोर्ट्स में वैकेंसी निकाली गई है। देखिए, ये जो भर्ती है फ्रेंड्स झारखण्ड सिविल कोर्ट की है, लेकिन जो एडवर्टाइजमेंट जारी हुआ है वो जारी हुआ है झारखंड हाई कोर्ट के ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो देखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे जो है भर्ती आ चुकी है। इस भर्ती के रिगार्डिंग हम जो है आपको डिटेल Notification शेयर करने वाले हैं। इसका ऑनलाइन का डेट आ चुका है, आप देखेंगे यहाँ पे आ, अभी यहाँ पे आपको व्हाट्स न्यू वाले सेक्शन में आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इस भर्ती के रिगार्डिंग। तो ऑफिशियल Notification आ चुका है झारखण्ड सिविल कोर्ट के, आ, जिसमें क्लर्क के पद आपके रहने वाले हैं, जिसको हम लोग असिस्टेंट भी बोलते हैं। आप ऑल इंडिया किसी भी राज्य से आते हैं तो आप इस भर्ती के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। लेवल फोर की आपकी Salary मिलने वाली है। इसमें आपको जो है कंप्यूटर की भी आवश्यकता पड़ेगी, मतलब क्या कि आप जो है डीसीए कम से कम एडीसीए जो होता है ना, वो कोर्स छः महीने वाला कम से कम किए होने चाहिए। और उसके बाद से और भी बहुत सारे एलिजिबिलिटी है, एज लिमिट, Salary, सब चीज़ हम यहाँ पे discuss करेंगे, Syllabus भी समझाएंगे, एग्जाम पैटर्न, टाइपिंग के बारे में भी समझाएंगे। थोड़ा सा टाइपिंग आपको है मात्र बीस वर्ड पर मिनट के हिसाब से, ये आप एक महीने टाइपिंग प्रैक्टिस कर लेंगे या दस दिन तो आपका इतना स्पीड आ जाता है। ये देखिए, advertisement, other details, recruitment for the post of assistant clerk in civil court, देख रहे हैं ना, झार स्टेट ऑफ झारखंड, यानी स्टेट ऑफ झारखंड में सिविल कोर्ट की भर्ती निकाली गई। आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपका जो है ये PDF Notification यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए, ये जो है भर्ती है और इसको मैंने जो है अच्छे तरीके से हाईलाइट कर रखा हुआ है। आइए हम आपको समझाते हैं। चार सौ दस पदों पे शानदार भर्ती जो है निकाली गई है। तो इस भर्ती के बारे में हम डिटेल में नोट discuss करने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए। ये देखिए, ये आपका जो है एडवर्टाइजमेंट नंबर है जीरो पाँच और असिस्टेंट या क्लर्क दोनों को एक ही पद बोला गया है। आप या तो असिस्टेंट बोलिए या क्लर्क बोलिए, दोनों एक ही पद है, ठीक है ना। सिविल कोर्ट में आपका रहने वाला in civil court of the state of Jharkhand, मतलब जो है ये वैकेंसी आपकी जो है ना सिविल कोर्ट में होने वाली है, समझ रहे हैं। लेकिन वैकेंसी कौन निकाला है, तो हाई कोर्ट ऑफ झारखंड, यानी जो रिक्रूटमेंट सेल है वो कौन है, तो झारखंड हाई कोर्ट है। लेकिन जो आपकी जॉब लगेगी वो कहाँ होगी, तो सिविल कोर्ट में होगी। जितने भी झारखंड में सिविल कोर्ट्स हैं वहाँ पे आपको काम करना होगा। इसके बाद यहाँ देखिए बताया गया है कि कितनी वैकेंसी है। तो अनरिजर्व में देखेंगे एक सौ तीस पद है, शेड्यूल कास्ट में अंठावन, एस टी में एक सौ तिरालीस और बी सी वन में अड़तीस, बी सी टू में चौदह, ई डब्ल्यू एस में सत्ताईस पद है। इस तरह से टोटल जो है चार सौ दस पदों भर्ती है। महिलाओं के लिए यहाँ पे देखेंगे रिजर्वेशन जो है चौदह वैकेंसी पे रखा गया, मतलब इसी में से चौदह वैकेंसी रिजर्व कर दिया गया है महिलाओं के लिए। जो कैंडिडेट्स यहाँ पे विकलांग है तो अलग अलग विकलांग पर्सन के लिए यहाँ पे देखिए तेरह पद को रिजर्व किया गया। इस तरह से आप देखेंगे गेम्स एंड स्पोर्ट्स कोटा से कोई आता है तो एक पद पे यहाँ पे रिजर्वेशन जो है रखा गया है। आपको ऑनलाइन मोड में फॉर्म को भरना है इस पद के लिए, जिसमें आपका पद है असिस्टेंट या क्लर्क, दोनों एक ही पद माना जाएगा। दस अप्रैल से ऑनलाइन स्टार्ट होगा, जिस दिन आवेदन स्टार्ट होगा हम प्रॉपर वीडियो लेकर आएंगे कैसे आपको फॉर्म को भरना है, स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भर के बता दूंगा। उन्नीस मई तक आप जो है फॉर्म को सबमिट करेंगे। स्टार्टिंग डेट नौ दस अप्रैल, क्लोजिंग डेट नौ अप्रैल रहने वाला है। बात करें नेम ऑफ पोस्ट, तो देखिए आपका पद का नाम है। Salary लेवल की बात करें, लेवल फोर की Salary आपको मिलेगी और सेवेंथ जो है पीआरसी पे आपका जो है यहाँ पे Salary मिलने वाला है, जो कि पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ Salary होगा।
इसमें ग्रेजुएशन आप पास हैं तो फॉर्म को अप्लाई करेंगे और आपको नॉलेज ऑफ कंप्यूटर बस बोला गया है। इसमें आगे हम डिस्कस करेंगे, D C A, D C A का सर्टिफिकेट भी बोला गया है। तो कंप्यूटर का नॉलेज एसेंशियल है यहाँ पे, तो आप फॉर्म को भरेंगे। ग्रेजुएशन आप किसी विषय से कितना हो भी परसेंट के साथ पास है, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है, सब कोई फॉर्म भर सकता है, सिर्फ ग्रेजुएशन आप पास होना चाहिए। जो जैसे कि बीए होता है, बीएससी होता है, या बीकॉम होता है, बीबीए होता है, और भी बहुत सारे के कोर्स आपके होते हैं। तो कोई भी आपने ग्रेजुएशन वाला जो है डिग्री कर रखा हुआ है तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए इसमें D A P A allowances वगैरह ऐड होता है ना फ्रेंड्स, आपकी Salary जो है ना सीधे आपकी जो है ना ये आपकी मतलब जो है समझ लीजिए अड़तीस हज़ार प्लस प्लस आपकी Salary यहाँ पे बन जाएगी। स्टार्टिंग Salary इन हैंड अड़तीस हज़ार प्लस। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि इसमें D A P A allowances तमाम चीज़ें ऐड होता है ना। अब डिपेंड करता है कि आपकी पोस्टिंग कहाँ होती है, रांची में होगी तो और अच्छा Salary होगा, थोड़ा सा किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट में होगी तो ग्रामीण टाइप की जगह पर होती है आपकी डिप्लॉयमेंट, तो आपका जो Salary थोड़ा सा कम होता है, थोड़ा सा पाँच हज़ार छः हज़ार का अंतर पड़ता है। बाकी जो है आपकी स्टार्टिंग Salary इन हैंड जो है चालीस हज़ार, यही आपके अड़तीस चालीस हज़ार के आसपास रहते हैं। आप सर्च भी कर सकते हैं ऑनलाइन। अब देखिए आपको बताया गया कि जो आपका मिनिमम Qualification है वो आपको जो है लास्ट डेट जो सबमिट करने का डेट है उससे पहले आपका जो है हो जाना चाहिए। तो लास्ट डेट क्या है फ्रेंड्स, आपका जो है नौ मई है। अगर मान लीजिए आपका ग्रेजुएशन का जो है Result आने वाला है, नौ मई के पहले आ जाता है, डॉक्यूमेंट्स आपके हाथ में आता है, जैसे सर्टिफिकेट जो होता है और आपका जो प्रोविजनल सर्टिफिकेट होता है, मार्कशीट होता है, वो आपके हाथ में नौ मई से पहले आ जाना चाहिए, तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे बोला गया, देखिए आपको बोला candidates must well acquainted with the computer application, देख रहे ना। तो ये बोला गया है कि आपको knowledge of working on computer होना चाहिए and sound knowledge of typing on computer, पच्चीस बीस वर्ड पर मिनट, यानी आपको कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए अच्छे से। इसके अलावा आपको थोड़ा सा जो है हल्का नॉलेज होना चाहिए टाइपिंग का, बीस वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपको टाइपिंग यहाँ पे भी देना होगा, स्किल टेस्ट भी यहाँ पे होगा, लेकिन बीस वर्ड पर मिनट। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो आपका मिनिमम उम्र इक्कीस वर्ष बोला गया है और यहाँ मैक्सिमम उम्र जो है कैटेगरी वाइज है, जैसे कि अनरिजर्व और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए आपका उम्र हो जाएगा पैंतीस वर्ष, सैंतीस वर्ष उनके लिए है जो बी सी वन और बी सी टू कैटेगरी से आते हैं। मैक्सिमम उम्र यहाँ पे अलग अलग कैटेगरी वाइज है। अड़तीस ईयर्स उनके लिए होगा, इक्कीस से अड़तीस, जो कैंडिडेट्स यहाँ पे बी सी वन फीमेल से हैं, यानी B C one B C two और ई डब्ल्यू एस फीमेल से हैं, अनरिजर्व फीमेल है, तो उनका अड़तीस वर्ष यहाँ पे एज हो जाएगा। मैं आपको यहाँ पे लिख देता हूँ, देखिए B C one, B C two, F female, female का यहाँ पे उम्र हो जाएगा कितना, इक्कीस से लेकर अड़तीस वर्ष। और जो एज की गणना किया जाएगा वो आपका एक एक दो हज़ार चौबीस को किया जाएगा। वही कोई मेल कैंडिडेट से B C one B C two से आता है तो उनका यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे अलग एज सीमा लिखा गया है, यहाँ पे देखेंगे जो कि बताया गया है B C one B C two male category के लिए सैंतीस वर्ष, ठीक है ना। तो ये अलग अलग जो है कैटेगरी वाइज है। वही आप एस सी एस टी का देखेंगे तो उनका हो जाएगा एज चालीस वर्ष तक, यानी कोई एस सी एस टी है भले वो फीमेल हो या मेल हो, उनके लिए क्या है चालीस वर्ष उम्र सीमा रखा गया है। तो ऐसे आप उम्र सीमा को देखेंगे अलग अलग कैटेगरी वाइज इन्होंने दे रखा हुआ है। अगर कोई जो है विकलांग पर्सन तो दस साल का उम्र सीमा में उनको छूट मिलेगा। अगर कोई एक्स सर्विस मैन है तो उनको पाँच साल का अपर एज में छूट यहाँ पे मिलेगा। जो भी आपको एज की गणना करनी है एक एक दो हज़ार चौबीस को आपको करनी होगी। इस डेट पे आपको गणना करना है जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है। एज कैलकुलेटर का आप यूज कर सकते हैं, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। अब यहाँ देखिए बताया गया है कि जो भी रिजर्वेशन होगा वो स्टेट पॉलिसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे लागू होगा। जो गवर्नमेंट ऑफ स्टेट है, जो भी बेनिफिट्स है रिजर्वेशन का वो स्टेट पॉलिसी यहाँ पे देखिए state of policy of the state government will be apply reservation policy में। यहाँ लिखा गया था candidates of the other state in the reservation category shall be treated as a unreserved category, यानी जो भी कैंडिडेट जो है अदर स्टेट से फॉर्म भरेंगे वो जो है अनरिजर्व कैटेगरी में यहाँ पे ट्रीट किए जाएंगे। अब यहाँ पे बोला गया कि आपको ऑनलाइन ही फॉर्म को भरना है, एक ही बार आपको फॉर्म को भरना है, यानी कि दो बार फॉर्म भरेंगे आपका फॉर्म जो है रिजेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे बोला गया कि डिसेबल पर्सन के लिए यहाँ पे जो है बताया गया कि चालीस परसेंट एबव आप जो है डिसेबल्ड हैं तो आप यहाँ पे जो है अपने बेनिफिट्स के बारे में पढ़ सकते हैं। इसकी वजह से क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है ये आपको समझ लेना है। देखिए आपको ऑनलाइन फॉर्म भरते समय फोटोग्राफ सिग्नेचर चाहिए, मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट चाहिए डेट ऑफ बर्थ प्रूफ के लिए, फिर आपको जो यहाँ पे प्रोविजनल या ओरिजिनल सर्टिफिकेट चाहिए ग्रेजुएशन वाला, और यहाँ पे डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन या डीसीए, मतलब डीसीए आपको चाहिए जो कि एटलीस्ट सिक्स मंथ का कम से कम होना चाहिए ड्यूरेशन वाला। सिक्स मंथ से कम का ड्यूरेशन वाला आपके पास कंप्यूटर कोर्स है तो वो नहीं लगेगा, यानी सिक्स मंथ से एबव आपको चाहिए, समझ रहे ना। सिक्स मंथ भी चल जाएगा, सिक्स मंथ एबव है तो चलेगा। अगर कोई थ्री मंथ वाला कर रखा है जैसे ट्रिपल सी होता है या के वाई पी वगैरह करते हैं या प्रधानमंत्री वाला जो होता है वो करते हैं, तीन महीना का किए हैं तो वो नहीं चलेगा। कम से कम सिक्स मंथ वाला आपको जो है ड्यूरेशन वाला यहाँ पे चाहिए। या अगर डिग्री वगैरह भी है जैसे बी सी ए लोग करते हैं या बी एस सी का I T करते हैं तो वो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। आप मान लीजिए कंप्यूटर से ही ग्रेजुएशन कर रखे हैं कंप्यूटर विषय से, वो भी चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाला। एक तो आपका ये कंप्यूटर नॉलेज में आ जाएगा और दूसरा आपका आ जाएगा कि आपने ग्रेजुएशन किया हुआ है तो ये भी आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट चाहिए, जो भी कैंडिडेट्स बिलोंग करता है राजस्थान सॉरी झारखंड से, उनका अपना जो है रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट जिस भी लेवल पे सर्कल ऑफिसर बनवाते हैं, सर्कल ऑफिसर के द्वारा बनवाएंगे। यहाँ पे बोला गया है कि उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस के ऑनवर्ड्स चाहिए, उसके बाद का इशू होना चाहिए। इसके वजह से सर्टिफिकेट आपको कास्ट सर्टिफिकेट बोला गया, इसके बाद का आपका जो इशू होना चाहिए। आप देख लेंगे सारा यहाँ पे डिटेल्स में दिया हुआ है, सर्कल ऑफिसर से बनवाते हैं तो इतना के बाद का इशू होना चाहिए। वही अगर आप non creamy layer B C E B C category के लिए होता है तो नॉन क्रीमिलेयर अगर आप हैं तो आप बनवा लीजिएगा। नॉन क्रीमिलेयर जब भी बनवाते हैं फ्रेंड्स लेटेस्ट वाला बनवाते हैं, ध्यान रखिएगा। अभी सेशन कौन सा चल रहा है, चौबीस पच्चीस चल रहा है, चौबीस पच्चीस, या अगर आपके पास तेईस चौबीस वाला भी है तो वो भी चल जाएगा। तो ये आप जो है लगाएंगे। इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन वाला भी आप लेटेस्ट वाला ही बनवाइएगा। इसकी वजह से अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन है तो स्पोर्ट्स पर्सन का जो सर्टिफिकेट होता है वो आप लगेगा। फिर आपको जो है यहाँ पे डिसेबल पर्सन है, डिसेबल सर्टिफिकेट आपको लगेगा। अगर आप एक्स सर्विसमैन है तो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, या कोई एम्प्लॉय है तो अपना एनओसी वगैरह यहाँ पे आपको देना होगा। तो ये सब डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे। जो भी आपका डॉक्यूमेंट्स है उसको स्कैन करके दस से पचास के भी फोटोग्राफ बोला गया है जेपीजी में, और एप्लीकेशन सिग्नेचर बोला गया है कि आपका जो है 10 से 50 के बी। बाकी के जो सर्टिफिकेट है वो सब जो है 100 से 200 के बी के बीच जेपीजी में ही स्कैन करके आपको अपलोड करना है। फॉर्म जिस दिन स्टार्ट होगा हम उस दिन आपको वीडियो बना के बताएंगे कैसे फॉर्म को भरना है। पाँच सौ रुपया का Application Fees है unreserved E W S B C one B C two category के लिए और अदर स्टेट के भी लिए भी यहाँ पे पाँच सौ रुपया है। एक सौ पच्चीस रुपया उनके लिए है जो एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं। विकलांग पर्सन को भी यहाँ पे फी माफ़, यहाँ लिखा हुआ है person with disabled will be exception from the fee, उनके लिए फी जो है जीरो रुपया है। इसके बाद से यहाँ पे बताया गया है आपको इंपॉर्टेंट कुछ बातें, तो आपका जो है इंग्लिश में ही फॉर्म को भरना है प्रॉपर अच्छे तरीके से। इसके बाद यहाँ पे सभी डॉक्यूमेंट्स को आपको अच्छ-, अच्छे से अटैच करना है, ब्लर वगैरह नहीं होना चाहिए। यहाँ पे बोला गया कि आपको चेंज करने का कोई भी ऑप्शन यहाँ पे नहीं दिया जाएगा। अगर आप फॉर्म भरने में गलती कर देते हैं तो चेंजिंग का कोई भी ऑप्शन आपके पास नहीं रहेगा। तो फॉर्म भरने से पहले सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे, सबमिट करने से पहले अच्छे से सभी चीज़ों को मिलाते हुए आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पे बताया गया कुछ चीज़ें, जैसे कि आपको जो भी इन्फॉर्मेशन है रिटन टेस्ट के रिगार्डिंग, कंप्यूटर स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग या इंटरव्यू या वेन्यू के रिगार्डिंग, Admit Card के रिगार्डिंग, तो वो जो है Patna high sorry Jharkhand high court के ऑफिशियल वेबसाइट पे ही यहाँ पे पब्लिश किया जाएगा। अब यहाँ पे आपको बताया गया है Syllabus के बारे में, ये देखिए सबसे पहले आपका जो है यहाँ पे रिटन टेस्ट होगा नब्बे मार्क्स का, जिसमें आपको दो घंटे समय मिलेंगे सॉल्व करने के लिए। इसके बाद से आपका कंप्यूटर स्किल टेस्ट होगा, ये क्वालिफाइंग इन नेचर होगा जो कि पाँच मिनट का होगा, जिसको आपको सौ वर्ड्स टाइप करने हैं बीस वर्ड्स पर मिनट के हिसाब से, देख रहे हैं ना। इसके बाद आपका इंटरव्यू होगा पंद्रह मार्क्स का, जो कि पाँच मार्क्स फॉर ऑल कैटेगरी यहाँ पे दिया जाएगा। ये क्वालिफाइंग मतलब ये क्या है, क्वालिफाइंग मार्क्स है, हालांकि इससे अच्छा आपको परसेंटेज करना होगा तभी जाके आप मेरिट में बन पाएंगे, क्योंकि मेरिट जो बनेगा फ्रेंड्स रिटन एग्जाम के बेस पे होगा। अब ये देखिए Syllabus लिखा गया, ग्रुप वन में देखिए बोला गया general English comprising of English comprehension, English grammar, English words power, जो कि बीस मार्क्स के होंगे, और इंग्लिश एसे राइटिंग दस मार्क्स के होंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, बीस यहाँ पे और दस यहाँ पे, यानी इस तरह से आपके जो तीस मार्क्स सिर्फ और सिर्फ आपके हो जाएंगे ग्रुप वन में, यानी इंग्लिश से। बाकी के तीस मार्क्स देखेंगे तो आपका जो है ऑब्जेक्टिव जनरल नॉलेज होता है तीस मार्क्स के, फिर आपका मैथ होता है तीस मार्क्स के, जिसमें आपको न्यूमेरिकल भी होगा, रीजनिंग भी होगा, मैथमेटिकल टेस्ट, ये सब आपके रहेंगे जो मैट्रिक स्टैंडर्ड होता है। तो तीस, तीस, साठ, बीस, अस्सी मार्क्स के यहाँ पे हो जाएंगे। और यहाँ पे दस मार्क्स यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, अच्छा दस मार्क्स के यहाँ पे ऐसे अलग से होगा, देख रहे हैं ना, ऐसे दस मार्क्स का होगा। तो ऐसे आपके जो है Syllabus रहने वाले हैं। तो ऐसे पे आप प्रैक्टिस अच्छे से करिए, क्योंकि यहाँ पे आपके जो है तीस मार्क्स इंग्लिश के हो जा रहे हैं और तीस मार्क्स यहाँ से और तीस मार्क्स यहाँ पे, देख रहे हैं ना, ये नब्बे मार्क्स से क्वेश्चन। कंप्यूटर स्किल टेस्ट में बोला गया कि आपका जो है सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, और यहाँ पे the Merit List candidates for the purpose appointment may be prepared on the basis of written test, देख रहे हैं ना, तो रिटन टेस्ट के बेस पे आपका जो यहाँ पे मेरिट यहाँ पे तैयार किया जाएगा।
By the test of working on computer and knowledge of typing on computer and interview, ये सब जो है क्वालिफाइंग इन नेचर है। तो यहाँ पे आप देखेंगे सारी जानकारी हमें बता दिया गया है। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है इस भर्ती के रिगार्डिंग, आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी आप लोग तैयारी करना स्टार्ट कर दीजिए, जैसे इसका आवेदन स्टार्ट होगा हम प्रॉपर वीडियो लेकर आएंगे कैसे आपको फॉर्म को भरना है। झारखंड हाई कोर्ट के ऑफिशियल वेबसाइट से ही फॉर्म को भरे जाएंगे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।